Assalamu alaikum guys, this is Hafiz Ahmad और आप देख रहे हैं Tech Maddy दोसों आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह WhatsApp को बगार BlueStacks या किसी भी सॉफ़़र की मदद लिए Windows 7 में डाउनलोड कर सकेंगे तो चलिए देखते हैं अपने किसी भी ब्राउजर से वेबसाइट ओपन करें WhatsApp.com फिर डाउनलोड सेक्षिन में जाके Windows 8 के 32 बीट्स और 64 बीट्स के WhatsApp शो हो जाएंगे जो आप असानी से Windows 7 में भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको डाउट है कि आपके Windows 7 कितने बिट की है तो स्टार्ट मेनियो पे क्लिक करते ही D-X-T-I-A-G टाइप करके एंटर कर दें अगर यस और नो का मेसिज आए तो यस पे क्लिक कर दें और पेज खुलते ही फ्रंट पेज पे डिटेल्स आजेंगी ऑप्रेटिंग सिस्टम के सामने और यहां Windows 7 के आगे 64 बीट लिखा हुआ है इसका मतलब कि हम 64 बीट वर्जन डाउनोड कर लेंगे डाउनोड कंप्लीट होने के बाद सेट अप को ओपन करना है और यह सेट अप आटमेटिकली वाटसैप को कंप्लीट इंस्टॉल कर देगा जिसके बाद अपने स्मार्ट फोन की सेटिंग्स में जाके वाटसैप वेब में जाके इसका बारकोड स्कैन करके विंड़ोस 7 में आप वाटसैप यूज़ कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ना मत भूलिएगा आपकी रिक्वेस्ट के मताबिक मैं मजीड तेस तरीन टूटोरियास आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा अपना खियार रखिएगा अलाहाफिज